Hello and welcome to the channel natural yoga physio pharmacy. Friends, आज हम इस वीडियो में asthma के बारे में देखेंगे कि asthma क्या होता है, उसके कॉजेज क्या होते हैं, सिम्टम्स क्या होते हैं, डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट क्या होते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। Asthma एक रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर होता है जिसमें ब्रीथ जो है वो शॉर्ट हो जाता है, यानी कि सांस बहुत जल्दी जल्दी आता है और गले से घरघराहट की आवाज़ आती है। इस कंडीशन में एयरवेज यानी कि जो श्वास नली है वो नैरो हो जाती है, उसमें स्वेलिंग हो जाती है, जिसके कारण ब्रीदिंग डिफ़िकल्ट होता है, श्वास लेने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होने लगती है और बहुत ही ज़्यादा खांसी आता रहता है। Asthma attack कभी-कभी डेवलप हो सकता है। अटैक मिल्ड या सीवर हो सकता है। Asthma attack का कंडीशन तब डेवलप होता है जब स्मॉल रेस्पिरेटरी ट्यूब यानी कि ब्रोंकियल्स में कंस्ट्रिक्शन हो जाता है, जिससे सांस लेने में कठिनाइयाँ महसूस होने लगती है। ब्रोंकियल्स कंस्ट्रिक्ट तब होते हैं जब ब्रोंकियल्स म्यूकस से भर जाए या फिर ब्रोंकियल्स के मेम्ब्रेन लाइनिंग में स्वेलिंग हो जाए। इस कंडीशन के डेवलप होने से फ्रेश एयर को इनहेल करने में दिक्कत महसूस होने लगता है, जो दूसरे डिसऑर्डर को भी डेवलप कर सकते हैं। कॉजेज की अगर हम बात करें तो बहुत सारे इन्वायरमेंटल कंडीशंस के कारण ब्रोंकियल ओवर सेंसिटिव हो जाते हैं, जो asthma कॉज करते हैं। Asthma के अटैक में से 50% Asthma एलर्जी के कारण डेवलप होते हैं और वो एलर्जी कई सारे चीज़ों से हो सकती है, जैसे कि डस्ट पार्टिकल, धुआं, पेट हेयर, इंसेक्ट और कई तरह के फूड और मेडिसिन से हो सकते हैं। Asthma का attack heavy exercise, breathing cold air, emotional stress और इन्फेक्शन से होने वाले एलर्जी के कारण भी होते हैं। इसके अलावा asthma अनुवांशिकी भी हो सकता है। Asthma का अटैक सीरियस हो सकता है, स्पेशली छोटे बच्चों में, लेकिन बच्चे जैसे ही बड़े होते हैं अटैक कम हो जाता है। सिम्टम्स की अगर हम बात करें तो इस कंडीशन में चेस्ट में भारीपन महसूस होता है, सांस लेने में दिक्कत होता है और बार-बार खांसी आता रहता है। साथ ही साथ गले से घरघराहट की आवाज़ आती है, जो कि ब्रोंकियल्स में म्यूकस के भरने से एयर पास करते समय आता है। अस्थमेटिक अटैक के प्रोग्रेस होने से ब्रोंकियल्स के आसपास की मसल्स कमज़ोर हो जाती हैं और म्यूकस के कलेक्शन से ब्रीदिंग में डिफ़िकल्ट होता है। डायग्नोसिस की अगर हम बात करें तो asthma के कंडीशन में कंप्लीट फिजिकल एग्जामिनेशन किया जाता है, साथ ही साथ चेस्ट एक्सरे और एलर्जी टेस्ट भी किया जाता है। साथ ही साथ पीक फ्लो टेस्ट किया जाता है। इसमें एक छोटे से डिवाइस में फूंक मारना होता है जो यह मेजर करता है कि आप कितना तेज़ ब्रीद आउट कर रहे हैं। इसके अलावा फेनो टेस्ट करते हैं। इसमें एक डिवाइस में ब्रीद आउट करना होता है जो नाइट्रिक ऑक्साइड के लेवल को मेजर करता है, जो कि लंग्स में इन्फ्लामेशन के लक्षण को बताता है।
ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें तो Asthma को क्योर नहीं किया जा सकता, लेकिन इसको बहुत सारे ड्रग्स का यूज करके कंट्रोल किया जा सकता है। एक्यूट अटैक के कंडीशन में ब्रोंकियल्स को इनलार्ज करने के लिए इपिनेफ्रिन या आइसोप्रोटेरनॉल को इंजेक्शन के थ्रू या फिर एरोसोल के रूप में दिया जाता है। यह मेडिसिन हार्ट को ओवर स्टिमुलेट कर देते हैं, इसलिए इन्हें लॉन्ग टाइम के लिए यूज नहीं किया जाता। इसके साथ ही साथ मेटोप्रोटेरनॉल और टर्बुटालिन को ओरली दिया जाता है। ये ड्रग हार्ट को लेस स्टिमुलेट करते हैं, इसलिए इनको लॉन्ग टाइम के लिए यूज किया जा सकता है। लेकिन फिर भी इस ड्रग को अटैक के कुछ दिन बाद बंद कर दिया जाता है, क्योंकि कंटिन्यूस लेने से इस ड्रग से टॉलरेंस हो सकता है, जो कि दूसरे अटैक आने पर ट्रीटमेंट को डिफ़िकल्ट कर सकता है। Asthma के कंडीशन में लॉन्ग टर्म थेरेपी के लिए थियोफाइलिन को यूज किया जाता है, जो कि ब्रोंकियल्स को ओपन रखता है। इसके अलावा कॉर्टिकोस्टेरॉइड Asthma को कंट्रोल कर सकता है, लेकिन पेशेंट्स इस पर डिपेंड हो सकते हैं, जिसके कारण कई सारे साइड इफ़ेक्ट शो हो सकते हैं, जैसे कि वज़न का बढ़ना, peptic ulcer, high blood pressure आदि। ड्रग क्रोमोलिन को यूजुअली मिल्ड केस में यूज किया जाता है। यह हिस्टामिन के रिलीज को इनहिबिट करके Asthma के अटैक को प्रिवेंट करता है। इसके अलावा अगर कोई Asthma का अटैक एलर्जी के कारण हो रहा है तो उस फॉरेन सब्सटेंस को दूर रखना चाहिए। Asthma को प्रिवेंट करने के लिए कुछ प्रिकॉशंस ज़रूरी होते हैं, जैसे कि स्मोकिंग को अवॉइड करना चाहिए। अगर पेट हेयर, कंबल या सोफे के गद्दे से निकलने वाले डस्ट के कारण एलर्जी हो रहा है तो इन सबको घर से बाहर निकाल देना चाहिए। साथ ही साथ हल्का एक्सरसाइज और ऑयल मसाज Asthma को प्रिवेंट करते हैं। ऐसे लोग जिनको स्मोक या डस्ट से जल्दी ही एलर्जी हो जाता है, उन्हें घर से बाहर निकलते समय मास्क का प्रयोग करना चाहिए। इसके अलावा ठंड से भी बचाव करना चाहिए। ठंड के मौसम में गर्म पानी का पीना और भाप का प्रयोग करना बहुत ही हेल्पफुल हो सकता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।